Good morning class LKG. Subject है बच्चों आपका mathematics और इसमें देखिए हम learning number पढ़ रहे थे तो सबसे पहले हमने ज़ीरो से इसमें स्टार्ट किया था बच्चों, ठीक है ना? तो एक बार इसको रिपीट करा लेती हूँ। ज़ीरो आपने यहाँ पे लिखा होगा इसी तरीके से Z E R O zero, ठीक है ना? और आगे हमने क्या पढ़ा था? One, O N E one, ठीक है ना? आपने बुक में इसको लिखा होगा बच्चों। तो पेज नंबर आपका सिक्स था, ये आपको मैंने लिखने के लिए दिया था, तो वन यहाँ पे आपने लिखा होगा। तो आज हम टू पढ़ेंगे, ठीक है ना? और इसको लिखना सीखेंगे। टू हमको किस तरीके से इस कॉलम के अंदर लिखना है बच्चों। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए पिक्चर बनी है वन टू, ठीक है? और ये कौन सी नंबर है? टू नंबर। और यहाँ पे स्पेलिंग देखिए टी डब्ल्यू ओ टू, ठीक है ना? आप जब लिखते हैं सबसे पहले आपको जो नंबर स्पेलिंग है ये यहाँ पे आपको देखना है और इसको पढ़ना है, टी डब्ल्यू ओ टू, ठीक है ना? अब आपने अपने पेज नंबर सेवन पे टू लिखने की प्रैक्टिस करनी है। तो सबसे पहले आपको देखिए यहाँ पे इसको ट्रेस करके लिखना है बच्चों, इसके ऊपर इसी तरीके से, ठीक है ना? ये तो आप इजली इसको कर दोगे। और उसके बाद जो यहाँ पे ब्लैंक्स कॉलम आपको दिख रहे हैं, तो आपने जैसे यहाँ पे टू बनाया है इसी तरीके से यहाँ कॉलम के अंदर भी आपको टू बनाना है बच्चों के। कॉलम से बाहर आपका नंबर नहीं आना चाहिए। इसी तरीके से आपको क्या करना है, टू इसमें बनाना है, ठीक है ना? सारे कॉलम में आप क्या कर देंगे, इसी तरीके से आपको टू बनाना है। अच्छे से आप अपनी पेंसिल इसमें चलाइएगा। एक पेज आपका लिखने के लिए है, ज़्यादा इसमें लिखने के लिए नहीं है। तो अच्छे से अपनी बुक में इस काम को करिएगा, ठीक है ना? तो इसी तरीके से आपने सारा इसमें टू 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 करके लिख देना है, ठीक है? अब यहाँ पे देख रहे हैं आप पिक्चर बनी है, आपको टू पिक्चर, जहाँ पे आपको टू पिक्चर देखेंगे वहाँ पे आपको ये वाला टिक बना देना है। तो यहाँ पे देखिए टू एप्पल बने हैं, तो आप यहाँ पे क्या कर देंगे ये, फिर बाकी क्या है, ये वन है, ये थ्री है और ये टू है। तो हमारी नंबर क्या है हमारे पास अभी टू, तो हम टू पे क्या कर देंगे, टिक मार देंगे। तो ये आपको बुक्स में करना है। और कॉपी में देखिए अभी तक हमने ज़ीरो और वन पढ़ा है बच्चों, ठीक है ना? अभी तक मैंने आपको कितना पढ़ाया था, ज़ीरो और वन। तो आपको कॉपी में भी इसकी प्रैक्टिस करनी है। जो आपकी मैथ्स की कॉपी है तो उसको क्या करना आपने? यहाँ पे अभी आपको मैं मैथ्स में कैपिटल में ही लिखवाऊँगी। तो यहाँ पे ज़ीरो आपको लिखना है। इस तरीके से आप इस, सॉरी, इस तरीके से आप ज़ीरो की प्रैक्टिस इसमें कॉपी में करेंगे, ठीक है ना? इस तरीके से देखिए ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, जहाँ पे मैंने नंबर दिया। इसी तरीके से आपको क्या करना है, पूरा यहाँ नीचे तक इसको ज़ीरो लिखना है। फिर यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, ज़ीरो की स्पेलिंग लिखनी है, Z E R O zero, ठीक है ना। यहाँ पूरे पेज में आपने इसी तरीके से ज़ीरो की स्पेलिंग और ज़ीरो आपको लिखना है। फिर यहाँ पे देखिए वन, तो वन भी जैसे मैंने ज़ीरो बताया, one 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 one, फिर यहाँ पे भी देखिए वन वन, ठीक है ना। इसी तरीके से आपने इन कॉलम के अंदर इसमें क्या कर देना है, वन लिख देना है। फिर यहाँ पे देखिए स्पेलिंग आ गई, वन की आपने स्पेलिंग लिखनी है ओ एन ई वन, ठीक है ना। जब आप स्पेलिंग लिखेंगे तो आपको बोल के उसको लिखना है, ठीक है ना। जैसे मैं आपको बता रही हूँ ओ एन ई वन, ऐसे ही बार बार आपको बोल के लिखना है इसको, ओ एन ई वन, ठीक है ना। जब तक आपके सारी लाइन कंप्लीट नहीं होती तो आपको इसी तरीके से बोल के इसको लिखना है। फिर यहाँ पे भी इसी तरीके से आपको करना है बच्चों, O N E one, O N E one, O N E one, ठीक है ना। तो यहाँ तक आप लिखेंगे तो आपको बोल के इसको लिखना है, ठीक है ना। जो स्पेलिंग है वन और ज़ीरो की, आपको अपनी कॉपी में इसको बोल के लिखना है, इससे आपको स्पेलिंग भी लर्न हो जाएगी, ठीक है ना। और ये आपको आज टू अपनी बुक्स पे पेज नंबर सेवन पे आपको लिखना है। सो थैंक यू बच्चों।